ये देखिए मार्केट में अब गाजर आने लगी हैं, बहुत अच्छी गाजर आ रही हैं। राधे राधे, कैसे हैं आप सभी? स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, भगवान से यही प्रार्थना है। ये देखिए मैंने पांच गाजर ली थी, छील के धो, पहले धो लिया था, फिर छील के साफ़ करके और फिर मैंने कट करके इनको उबाल लिया है कुकर में। और ज़्यादा नहीं उबाला है मैंने, पानी ज़्यादा नहीं डाला था। और ये मैंने उबाल ली है और अब इनको मैं छलनी में छान रही हूँ। पानी इनका बिल्कुल नहीं छोड़ दूँगी, पानी नहीं रहना चाहिए बिल्कुल भी, बिल्कुल भी पानी नहीं रहना चाहिए। और अब इनको हम पीस लेते हैं। इतना तो गाजर के अंदर होता ही है अपना पानी। मैंने ये मिक्सी जार में पीस लिया है इनको, अब अच्छे से पीस लिया है। और अब मैं मिला रही हूँ, ये कटोरे में निकाल लेती हूँ। मैंने ये डाला है अरारोट, कॉर्न स्टार्च बोलते हैं ना, कॉर्न स्टार्च डाला है, अरारोट नहीं है, सॉरी। और अब मैं इसको इसमें मिक्स कर लेती हूँ और मैं इसमें डालूँगी आटा। मैंने ये आटा डाला है थोड़ा सा, और इसी के साथ मैं डालूँगी इसमें थोड़ी सी मैदा, करीब एक कटोरी करीब मैंने इसमें मैदा ऐड किया है। ये तीनों चीज़ें डाल रही हैं। अगर खाली आटे से भी बन सकता है ये, खाली आटा भी डाल सकते हैं। मैंने आटा इसमें मिक्स किया है और मैंने तीन चीज़ें मिक्स की हैं इसमें, आटा, कॉर्न स्टार्च और थोड़ी सी मैदा। और ये देखिए, अब सेप तो आप कोई सी भी दे सकते हो, छोटी छोटी लोइयाँ लेके आप कोई भी कैसी भी शेप में बना सकते हो, ऐसे भी बना सकते हो छल्ले से, लेकिन ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। आजकल बच्चों को ये चीज़ें बहुत पसंद आती हैं। इसका तो ये रात को तैयार करके रख दो और सुबह बना दो बच्चों के लिए नाश्ते में, कोई आ जाए उसके लिए। और मैं तो इनको फ्राई कर रही हूँ, और इनको उबा पानी में उबाल के भी बनाया जाता है, भाप द्वारा भी बन जाते हैं, लेकिन मैं इनको फ्राई कर रही हूँ। बच्चों ने कहा फ्राई करना, फ्राई करके ही देना, तो मैंने फ्राई किए हैं ये। ये देखिए एकदम ऐसे हो जाने चाहिए, अच्छे से सिक जाने चाहिए ये। ये।
ये देखिए, सिक गए ना। नमक भी डाला था मैंने थोड़ा सा, सॉरी मैं बताना भूल गई, इसमें मैंने थोड़ा सा नमक भी डाला था। एक मैंने ये सिलेंडर शेप में बना दिए हैं वेफर्स से, बच्चों के लिए बहुत, बच्चों को ज़्यादा पसंद आते हैं ऐसी चीज़ें। चीज़ वही है, कैसे भी सेफ कोई भी दे दो इनकी, किसी भी तरह से बना दो। ये देखिए, और अब मैं इसमें मैंने ये मिक्सिंग जार ले लिया है और मैं इसमें टमाटर, रफली टमाटर काट के डाल रही हूँ। हरी मिर्च मैंने मोटी मोटी सी काट दी है, बड़ी बड़ी सी। और अब मैं इनको चार पांच लिए मैंने, जितना तीखा आप खाना चाहें उतना तीखा बनाएं। बच्चों के लिए बनाएं तो कम मिर्ची डालें। और अब मैं इनको छोंकूंगी इसमें। तेल डाल दिया मैंने एक बड़ा चम्मच और जीरा डाल दिया है। अब मैं टमाटर हरी मिर्च का पेस्ट डाल रही हूँ इसमें और इसको छोंक के, यकीन मानिए बहुत स्वादिष्ट लगे थे, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। ये मैंने सूखा धनिया डाल दिया एक चम्मच और स्वाद अनुसार डालूंगी इसमें नमक, क्योंकि नमक हमने उनमें भी डाल दिया है और इसमें भी डाला है, तो नमक डबल हो जाता। और ये डाला है मैं इसमें चाट मसाला और ये एक ढक्कन डाल दिया मैंने विनेगर, सफ़ेद विनेगर। सिरका डालना बहुत ज़रूरी है, उसी से तीखापन आता है इसमें। ये देखिए, यकीन मानिए ये बहुत स्वादिष्ट बने थे और बनाने में ज़्यादा समय नहीं लगता है, फटाफट से बन जाते हैं। मैं एक बार आलू से बना के और दिखाऊंगी आपको, आलू से भी बहुत अच्छे बनते हैं। ये देखिए, हरा धनिया डाल दिया मैंने इन पे और मैं इनको तैयार कर लेती हूँ। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक करना, सब्सक्राइब करना, कमेंट करना। ये देखिए, यकीन मानिए बच्चों ने खुश होके खाए थे और बहुत स्वादिष्ट बने थे, बहुत ही स्वादिष्ट लग रहे हैं ना, देखने में भी अच्छे लग रहे हैं। राधे राधे, मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नया लेके। तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए, स्वस्थ रहिए। ठंड का मौसम है, मज़े करिए।